Hello friends, welcome to my channel hashtag creative arti porwal. दोस्तों, मैं हूं आरती और आज मैं नीट स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आई हूं। जी हां दोस्तों, नीट में जिन बच्चों ने एग्ज़ाम नीट की तैयारी कर रहे हैं या दे चुके हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों, जो बच्चे government school के पढ़े हुए हैं उनके लिए तो समझिए लॉटरी ही लग गई है, क्योंकि नीट में कोटा तमिलनाडु में सरकारी स्कूल के छात्रों को एमबीबीएस और बीडीएस के लिए जो मेडिकल कॉलेज में कोर्सेज होते हैं 7.5% का रिजर्वेशन मिल गया है। जी हाँ दोस्तों, तमिलनाडु सरकार ने ये घोषणा कर दी है कि एमबीबीएस और बीडीएस का कोर्स करने वाले जो सरकारी स्कूल के पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको 7.5% का आरक्षण मिलेगा। आपको बता दूं, तमिलनाडु सरकार ने मौजूदा 2020-21 शैक्षणिक वर्ष से मेडिकल कोर्सेज में दाखिले को लेकर राज्य संचालित स्कूलों के छात्रों के लिए 7.5% आरक्षण का आदेश गुरुवार को अधिसूचित किया है। सरकारी आदेश में कहा गया है कि राष्ट्रीय योग्यता ये जो सह प्रवेश परीक्षा नीट की है इसके परिणाम घोषित हो चुके हैं और दाखिला प्रक्रिया चालू हो चुकी है, इसलिए इस मुद्दे पर जल्द ही फैसला करने की ज़रूरत है। पिछले महीने राज्य विधानसभा ने आरक्षण को लेकर जो विधेयक पारित किया था उसे राज्यपाल बनवारीलाल पुरोहित से अब तक मंजूरी नहीं मिली है। सरकारी आदेश के मुताबिक शैक्षणिक वर्ष 2020 से 21 से एमबीबीएस, बीडीएस, बीएसएमएस और बीएएमएस, बीयूएमएस और बीएचएमएस में दाखिले के लिए 7.5% सीटों पर नीट में सफल होने वाले सरकारी स्कूल के छात्रों को तरजीह दी जाएगी। तो आरक्षण लागू करने के लिए शासकीय रास्ता अपनाते हुए अन्ना द्रमुक के नेतृत्व वाली सरकार मुद्दे पर विपक्षी द्रमुक से आगे निकलना चाहती है, जिससे जोर शोर से इसे उठाया था और आरक्षण तुरंत लागू करने की मांग करते हुए प्रदर्शन किया था। तो कुछ दिन पहले द्रमुक प्रमुख एम के स्टालिन ने विधेयक पर राज्यपाल की मंजूरी के लिए प्रदर्शन का नेतृत्व किया था और कहा था कि पार्टी छात्रों को आरक्षण मिलने तक प्रदर्शन जारी रखेगी। राज्य के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग द्वारा जारी सरकारी आदेश में ये भी कहा गया है कि आरक्षण प्रदान करने के लिए नीतिगत फैसला किया गया है। आरक्षण का यह विषय राज्य के लिए बड़ा मुद्दा बन बन चुका है, जहां अगले साल अप्रैल मई में विधानसभा का चुनाव होना है। मंत्रियों के एक शिष्टमंडल ने राज्यपाल से विधेयक पर जल्द मंजूरी देने को आग्रह किया था, लेकिन उन्होंने कहा था कि इन्हें उस पर गौर करने के लिए 3 से 4 हफ्ते का समय लगेगा। तो दोस्तों, ये घोषणा तो हो गई है कि 7.5% आरक्षण मिलेगा और ये जल्द ही लागू कर दिया जाएगा। तो जो बच्चे नीट की तैयारी कर रहे हैं या जिन्होंने अभी अभी नीट का एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है और उनके लिए बहुत अच्छी खबर है। अगर वो तमिलनाडु के गवर्नमेंट कॉलेज से पढ़े हुए हैं तो उनको 7.5% का रिजर्वेशन एमबीबीएस और बीडीएस के कोर्स में मिलेगा। तो ये न्यूज़ बहुत बड़ी न्यूज़ है। तो बच्चों, ये आप समझ लीजिए, जो बच्चे सपना देख रहे हैं डॉक्टर बनने का, उनका ख्वाब बहुत जल्दी पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन लगा है वो दबा दीजिएगा ताकि मैं सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंचा सकूं। Thank you.